नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Sandeep कुमार और आज इस वीडियो में हम श्वसन की क्रियाविधि के बारे में डिटेल से अध्ययन करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में हमने श्वसन तंत्र के बारे में अध्ययन किया था। श्वसन की क्रियाविधि को अच्छे से समझने के लिए आप मेरे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यानपूर्वक देखिए। तो आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक श्वसन की क्रियाविधि। वायुमंडल की शुद्ध वायु के फेफड़ों में पहुंचने तथा अशुद्ध वायु के फेफड़ों से बाहर निकलने की क्रिया को श्वासोच्छ्वास अथवा ब्रीथिंग कहते हैं। यानी कि हम यह भी कह सकते हैं कि वायुमंडल से ऑक्सीजन का फेफड़ों में पहुंचना तथा अशुद्ध वायु यानी कि CO2 का फेफड़ों से बाहर निकलना, यही यानी कि इस क्रिया को श्वासोच्छ्वास अथवा ब्रीथिंग कहा जाता है। इसे स्वातन भी कहते हैं। श्वासोच्छ्वास की क्रियाविधि। श्वासोच्छ्वास की क्रियाविधि या कार्यविधि को हम दो पदों में अध्ययन करते हैं। पहला आता है निःश्वसन यानी कि परश्वसन, इसे इंस्पायरेशन भी कहते हैं। दूसरा है निःश्वसन या उच्छ्वसन, इसे एक्सपायरेशन भी कहते हैं। तो सबसे पहले हम निःश्वसन या परश्वसन के बारे में डिटेल से अध्ययन करते हैं। निःश्वसन जो कि एक सक्रिय प्रावस्था होती है, इसमें डायफ्राम चपटा व संकुचित हो जाता है, जिसके कारण वक्ष गुहा का आयतन बढ़ जाता है। यानी कि निःश्वसन में डायफ्राम और जो बाह्य अंतरापर्शुक पेशियां हैं उनमें संकुचन होता है, जिसके कारण वक्ष गुहा का आयतन बढ़ जाता है, जिसके फलस्वरूप वक्ष गुहा व फेफड़ों का वायु दाब वायुमंडलीय वायु दाब की तुलना में कम हो जाता है, जिससे वायुमंडल से वायु तेजी से फेफड़ों में प्रवेश करती है और इसी क्रिया को निःश्वसन या इंस्पायरेशन या परश्वसन कहते हैं। दूसरी आती फिर निःश्वसन या उच्छ्वसन यानी कि एक्सपायरेशन। इसमें यह क्या होती है? एक निष्क्रिय प्रावस्था होती है। इसमें डायफ्राम व अंतरापर्शुक पेशियां, डायफ्राम व अंतरापर्शुक पेशियों में शिथिलन होता है, जिसके फलस्वरूप वक्ष गुहा का आयतन कम हो जाता है, जिसके कारण फेफड़ों व वक्ष गुहा में या फेफड़ों व वक्ष गुहा का वायु दाब वायुमंडलीय वायु दाब की तुलना में बढ़ जाता है, जिसके कारण फेफड़ों व फेफड़ों से वायु वायु मार्ग से होती हुई वायुमंडल में चली जाती है या निकल जाती है। इसे ही हम निःश्वसन या उच्छ्वसन कहते हैं। जब हम शारीरिक श्रम या व्यायाम करते हैं उस समय उच्छ्वसन एक सक्रिय प्रावस्था होती है, यानी इसमें एनर्जी की आवश्यकता होती है। अब हम निःश्वसन तथा निःश्वसन के में अंतर देखते हैं, यानी कि इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन में, परश्वसन और उच्छ्वसन में। इंस्पायरेशन में वायुमंडल की वायु फेफड़ों में प्रवेश करती है और एक्सपायरेशन में फेफड़ों में भरी वायु फेफड़ों से बाहर निकलती है, यानी वायुमंडल में जाती है। परश्वसन के समय फेफड़ों में वायु दाब कम होता है जबकि उच्च श्वसन में फेफड़ों में वायुदाब अधिक होता है। पर श्वसन में डायफ्राम की यानी कि जो अरीय पेशियाँ वो सिकुड़ती है, जिससे डायफ्राम चपटा हो जाता है, जबकि उच्च श्वसन में डायफ्राम की अरीय पेशियाँ शिथिल होती है, जिससे डायफ्राम गुंबद के आकार का या गुंबद के समान हो जाता है। नेक्स्ट अंतर आता है फिर इंस्पायरेशन या परश्वसन में अंतरापर्शुक यानी बाह्य अंतरापर्शुक पेशियाँ और आंतरिक अंतरापर्शुक पेशियाँ, इनके कार्टिलेजिनस भाग सिकुड़ते हैं, जिससे वक्ष गुहा कंडी बाहर की ओर खींच जाती है, यानी रिब केज होता है वो बाहर की ओर खींच जाता है। एक्सपायरेशन या उच्च श्वसन में अंतरा इंटरकोस्टल पेशियों के सिकुड़ने और बाह्य इंटरकोस्टल पेशियों के शिथिलन से वक्ष कंडी अंदर की ओर खींच जाती है, यानी कि ये होता है उच्च श्वसन के अंदर। फिर नेक्स्ट अंतर आता है इसमें इंस्पायरेशन या परश्वसन में प्लूरल गुहाओं का आयतन बढ़ जाता है, जबकि एक्सपायरेशन या उच्च श्वसन में प्लूरल गुहाओं का आयतन कम हो जाता है। अगला अंतर है फिर ये था जो निःश्वसन यानी कि परश्वसन और उच्च श्वसन में अंतर। यदि आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो इसे अधिक से अधिक शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।